दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं busy accounting application software के बारे में। आज हम आपको बताएंगे कि आप किस तरीके से बिजी के अंदर Sale Voucher की ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके अलावा आज हम आपको ये भी बताएंगे कि आप किस तरीके से वाउचर रिकॉर्ड करते समय अगर आपको वहां पर एक नया आइटम क्रिएट करना हो तो आप किस तरीके से नए आइटम्स को आप यहां पर ऑन द स्पॉट क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा आज हम आपको ये भी बताएंगे कि अगर आप वाउचर रिकॉर्ड करते समय किसी नई पार्टी को किसी भी गुड्स को सेल करते हैं और आपने उसका लेजर यानी आपने उसका अकाउंट अपने बिजी के अंदर नहीं बना रखा तो आप ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करते समय किस तरीके से ऑन द स्पॉट वहां पर एक नया अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप किस तरीके से सेल्स ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं। इसके अलावा आज हम आपको ये भी बताएंगे कि आप किस तरीके से बिल इनवॉइस प्रिंट कर सकते हैं। तो कंप्लीट पूरा प्रोसेस देखने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपको किसी भी तरीके का कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। अगर आपको फिर भी कोई कंफ्यूजन होती है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कर सकते हैं, हम इसका रिप्लाई जरूर देंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Sale Voucher की एंट्री पास करने के लिए आपको आ जाना है अपने busy software के ऊपर और यहाँ से आना है आपको ट्रांजैक्शन। ट्रांजैक्शन में आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर सेल्स दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर तीन ऑप्शंस दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको ऐड का दिखाई देगा, जिसमें आप अपने ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करेंगे। और दूसरा ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको मॉडिफाई का ऑप्शन दिखाई देगा, जिसके अंदर जाकर के आप अपनी एंट्री को यहाँ पर मॉडिफाई कर सकते हैं। और तीसरा ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको लिस्ट का एक ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें आपने जितनी भी सेल्स की एंट्री पास कर रखी है वो सभी ट्रांजेक्शन्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। तो हमें यहाँ पर सेल्स की एक नई ट्रांजेक्शन करनी है, तो इसके लिए हम यहाँ पर ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। ऐड पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने ऐड Sale Voucher के नाम से आपको एक विंडो दिखाई देगी, जिसके अंदर आप अपनी Sale Voucher की एंट्री पास करने वाले हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको सीरीज दिखाई देगा, जिसमें आपको मेन दिखाई दे रहा है, तो इसे हमें मेन रखते हुए आगे बढ़ना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको करंट डेट दिखाई देगी, जिस डेट पे भी आप ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड कर रहे हैं वो डेट आपको यहाँ पर डाल देनी है। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका वाउचर नंबर आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, आपकी कंपनी का पहला जो नाम है एक्सेल, और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो डेट है करंट की वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। ये आपका यहाँ पर वाउचर नंबर बन चुका है, यानी कि आपका बिल नंबर बन चुका है। इसके बाद हम यहाँ पर इसे एंटर एंटर करके आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सेल टाइप दिखाई दे रहा है, यानी आप जो सेल्स कर रहे हैं उसका टाइप क्या है। तो मान लीजिए हम यहाँ पर जो सेल कर रहे हैं वो लोकल सेल कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम टाइप करेंगे एल। तो एल टाइप करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको दिखाई देगा लोकल आइटम वाइज। तो हम इसी के थ्रू यहाँ पर जीएसटी लगाने वाले हैं, तो हम लोकल आइटम वाइज को सेलेक्ट करते हुए यहाँ से आगे बढ़ जाएंगे। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर अपनी पार्टी का नाम देना होगा, जिस पार्टी को आप यहाँ पर सेल कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर आपने पहले से ही पार्टी का लेजर क्रिएट कर रखा है तो केवल आपको अपने कीबोर्ड से स्पेस की प्रेस करनी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सभी पार्टीज यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएंगे जो आपने लेजर क्रिएट कर रखे हैं। और अगर आपकी कोई नई पार्टी है जिसका आपने लेजर क्रिएट नहीं किया हुआ है तो उस केस में आप अपने कीबोर्ड से यहाँ पर प्रेस करेंगे F3।
F3 प्रेस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने एक नई विंडो यहाँ पर ओपन हो जाएगी, जिसके अंदर आप अपनी पार्टी का लेजर क्रिएट कर सकते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पर क्रिएट कर लेते हैं अमन कॉर्पोरेशन के नाम से एक लेजर और इसको अंडर ऑफ डालेंगे हम लोग सेंट्री डेबिटर। सेंट्री डेबिटर को रखते हुए हम यहाँ पर एंटर एंटर करके आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं ओपनिंग बैलेंस, प्रीवियस बैलेंस, इन सभी ऑप्शंस के बारे में मैं already detail video class number दो के अंदर दे चुका हूं। अगर आपको इन सभी चीजों के बारे में जानना है कि इन सभी चीजों का किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है और इनका क्या-क्या यूज है, तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के वीडियो नंबर दो को यहाँ पर देख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में मैं इन सभी चीजों को कवर नहीं कर रहा हूं। हम यहाँ पर एंटर एंटर करके आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी कंट्री और आपका स्टेट आपको यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका स्टेट कोड जीरो सेवन आपको दिखाई दे रहा है, तो इसी को रखते हुए हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। टाइप ऑफ डीलर के अंदर हम यहाँ पर रजिस्टर रखते हुए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो फिलिंग फ्रिक्वेंसी है वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है, तो यहाँ पर भी हम नॉट नाउ रखते हुए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर आपको अपनी पार्टी का जीएसटी नंबर टाइप कर देना है। अगर आपकी पार्टी के पास जीएसटी नंबर है तो वो आपको यहाँ पर फिल करना है, अदरवाइज आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पर एक पार्टी का जीएसटी नंबर रैंडमली टाइप करते हुए आगे बढ़ेंगे और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं उसका पैन कार्ड नंबर अपने आप यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। वेरीफाई करने के लिए आप चाहें तो वैलिडेट जीएसटी टिन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका जो जीएसटी नंबर होगा वो यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं जीएसटी नंबर हमारा यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है। स्टेटस में आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको एक्टिव दिखाई देगा और इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं उसका ट्रेड नेम, लीगल नेम, उसका एड्रेस, ये सभी चीजें आपको यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। तो फिलहाल हम इसे यहाँ से स्किप करते हुए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर F2 की मदद से हम इस विंडो को एक्सेप्ट कर लेंगे। F2 करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं सेव का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देगा, तो हम येस वाले बटन पर क्लिक करेंगे। इतना करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं पार्टी का लेजर हमारा यहाँ पर क्रिएट कर दिया गया है। इसके बाद आप चाहें तो यहाँ पर नरेशन टाइप कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर इस नरेशन वाले पार्ट को स्किप करते हुए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर हमें अपने आइटम को सेलेक्ट करना है जिस आइटम को हम यहाँ पर सेल आउट कर रहे हैं। तो आइटम को देखने के लिए आपको अपने कीबोर्ड से प्रेस करना है स्पेस। स्पेस जैसे ही आप यहाँ पर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका आइटम नेम और आपका आइटम ग्रुप दोनों ही आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो मान लीजिए हम यहाँ पर अपना जो एचपी का प्रिंटर है इसे हम यहाँ पर सेल करने वाले हैं, तो इस वाले आइटम को हम सेलेक्ट करते हुए आगे बढ़ेंगे और एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपसे क्वांटिटी मांगी जा रही है, तो हम यहाँ पर एक क्वांटिटी रखते हुए आगे बढ़ेंगे। पीसेस को सेलेक्ट करते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे और आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने एक और विंडो ओपन हो जाएगी जिसमें लिखा हुआ आइटम प्राइस एंड डिस्काउंट, यानी यहाँ पर आपको अपने आइटम का प्राइस देना है और डिस्काउंट अगर आप यहाँ पर देना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पर अपने जो आइटम का प्राइस है वो यहाँ पर रखने वाले हैं थर्टी थाउजेंड और उसके बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। दोस्तों एंटर प्रेस करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर डिस्काउंट पर हम जा चुके हैं और अगर आप यहाँ पर डिस्काउंट देना चाहते हैं परसेंटेज के अंदर तो आप यहाँ पर वन टाइप करते हुए जैसे एंटर प्रेस करेंगे तो आपका वन परसेंट का इस पार्टी को यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाएगा। अदरवाइज अगर आप चाहते हैं कि भाई टोटल अमाउंट के ऊपर हम केवल पाँच सौ रुपए का डिस्काउंट देना चाहते हैं तो यहाँ पर आप डिस्काउंट पीसीस में पाँच सौ रुपए टाइप करके यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो प्राइस है पाँच सौ रुपए डिस्काउंट करने के बाद उनतीस हजार पाँच सौ रुपए आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आपको यहाँ पर अपने कीबोर्ड से एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो टोटल अमाउंट यहाँ पर भी हमें दिखाई दे रहा है, लेकिन जैसे हम यहाँ पर एक बार और एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं छह परसेंट का हमारा सीजीएसटी और छह परसेंट का हमारा एसजीएसटी हमारा यहाँ पर और इंक्लूड हो जाएगा, जिसमें टोटल अमाउंट जो हमारा बनेगा यानी फाइनल अमाउंट जो हमारा बनेगा वो तैंतीस हजार चालीस रुपए का आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके बाद आपको यहाँ पर ओके वाले बटन पर क्लिक करना है। ओके वाले बटन पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका टोटल अमाउंट आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। और उसके बाद बिल ऑफ सप्लाई में अगर आप यहाँ पर चाहें तो कुछ एक्स्ट्रा एडिशनल चीजों को भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, जैसे आप सेस टैक्स यहाँ पर ऐड कर सकते हैं या फिर अलग से भी डिस्काउंट आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा ना तो कोई सेस टैक्स लग रहा है और हम डिस्काउंट यहाँ पर पहले ही दे चुके हैं, तो इस ऑप्शन को हम छोड़ते हुए यहाँ पर F2 की मदद से इस विंडो को यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेंगे। F2 प्रेस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने bill by bill adjustment of amount आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा, जिसमें आपका टोटल अमाउंट, बिल नंबर और यहाँ पर आप देख सकते हैं ड्यू डेट भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपको यहाँ पर केवल ओके वाले बटन पर क्लिक करना है और आप यहाँ पर देख सकते हैं सेव दिस वाउचर का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देगा। आपको केवल यस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा, प्रिंट सेल इनवॉइस स्टैंडर्ड, यानी अगर आप यहाँ पर अपने बिल को प्रिंट करना चाहते हैं तो आपको केवल यहाँ पर यस वाले बटन पर क्लिक करना है, आपके सामने इसका इनवॉइस आपको दिखाई दे जाएगा। तो हम यहाँ पर यस वाले बटन पर यहाँ पर क्लिक करने वाले हैं। यस बटन पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका यहाँ पर स्टैंडर्ड फॉर्मेट आपको दिखाई दे रहा है। अगर आप इसे स्टैंडर्ड फॉर्मेट पे प्रिंट करना चाहते हैं तो इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप इसे A5 के हाफ पेज पर प्रिंट करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप इसे स्लिप वाइज प्रिंट करना चाहते हैं थ्री इंचेस विद जीएसटी के साथ तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पर स्टैंडर्ड फॉर्मेट को सेलेक्ट करते हुए एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी नंबर ऑफ कॉपीज आपको दिखाई दे रही है। तो जितनी भी कॉपीज आपको इसकी निकालनी है उतना नंबर आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए। यहाँ से मैं आपको प्रीव्यू दिखा देता हूँ इसका। तो यहाँ से हम प्रीव्यू को सिलेक्ट करने वाले हैं। प्रीव्यू को सिलेक्ट करते हुए हम जैसे यहाँ पर यस वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने कुछ सेटिंग्स यहाँ पर ओपन हो जाएंगी, जिसमें आपकी कंपनी नेम, कंपनी एड्रेस, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, जिसमें से आप अपने हिसाब से अगर किसी चीज को एक्टिवेट करना चाहें तो आप इसे एक्टिवेट कर सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पर कोई भी एक्स्ट्रा एडिशनल फीचर को यहाँ पर ऐड नहीं कर रहे हैं, हम केवल सेव वाले बटन पर क्लिक करेंगे। सेव वाले बटन पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो इनवॉइस होगा वो यहाँ पर हमारे सामने जनरेट हो चुका है। मैं आपको यहाँ पर एक बार जूम करके दिखा देना चाहूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो इनवॉइस नंबर है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है।
डेट आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं प्लेस ऑफ सप्लाई आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। रिजर्व चार्जेस यहाँ पर फिलहाल हमने नो रखा हुआ है, जो कि हमने यहाँ पर ऐड नहीं किया हुआ था। बिल शिप में यहाँ पर आप देख सकते हैं अमन कॉर्पोरेशन आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। एड्रेस हमने यहाँ पर पार्टी का फिल नहीं किया था। अगर आप लेजर्स में एड्रेस को फिल कर देते हैं तो उस केस में यहाँ पर इसका एड्रेस भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। पार्टी का जीएसटी नंबर आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आइटम आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा M one twenty six N W आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। एच एस एन कोड आप यहाँ पर देख सकते हैं, क्वांटिटी, और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो टोटल प्राइस था वो थर्टी थाउजेंड का आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। डिस्काउंट इन परसेंटेज में हमने कुछ भी नहीं दिया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं छह परसेंट सी जी एस टी और छह परसेंट एस जी एस टी हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। टोटल अमाउंट आप यहाँ पर देख सकते हैं तैंतीस चालीस आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके नीचे की तरफ जैसे आप यहाँ पर जाएंगे तो स्क्रॉल करके आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका टैक्सेशन पार्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जिसमें आप देख सकते हैं टोटल टैक्सेबल वैल्यू उनतीस हजार पांच सौ रुपए थी, जिसमें आपका सत्रह सौ सत्तर सी जी एस टी और सत्रह सौ सत्तर एस जी एस टी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। टोटल अमाउंट यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका यहाँ पर रिफ्लेक्ट कर रहा है। जो डिस्काउंट था हमारा वो यहीं पर ही हमारा लेस हो चुका है, क्योंकि डिस्काउंट परसेंटेज में हमने नहीं दिया था। अगर हम यहाँ पर डिस्काउंट परसेंटेज में यहाँ पर देते तो यहाँ पर आपका परसेंटेज वैल्यू आपको यहाँ पर दिखाई देती। तो दोस्तों इस तरीके से आप Sale Voucher की एंट्री अपने busy के अंदर पास कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके अलावा मैं एक ट्रांजेक्शन और आपको करके दिखाऊंगा जिसमें मैं सभी चीजों को यहाँ पर ऑन द स्पॉट क्रिएट करूंगा, यानी हम यहाँ पर स्टॉक आइटम भी क्रिएट करेंगे, पार्टी का नाम भी क्रिएट करेंगे, सभी लेजर्स को भी क्रिएट करेंगे और फिर मैं आपको यहाँ पर एक Sale Voucher की एंट्री पास करके दिखाने वाला हूं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर Sale Voucher के अंदर आ चुके हैं। Sale Voucher में आने का प्रोसेस मैं एक बार फिर से आपको बता देना चाहूंगा। हम यहाँ से स्कैप करके बाहर आने वाले हैं। यहाँ से आना है आपको ट्रांजेक्शन में, सेल्स में आने के बाद यहाँ पर ऐड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और उसके बाद एंटर करके आपको यहाँ पर आगे आ जाना है। और यहाँ पर मैंने आपको जो अभी सेल दिखाई थी वो लोकल सेल दिखाई थी, अब मैं आपको यहाँ पर सेंट्रल सेल दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर हम जैसे सी टाइप करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सेंट्रल आइटम वाइज आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो इसको सेलेक्ट करते हुए हम यहाँ पर एंटर प्रेस कर देंगे। एंटर प्रेस करते ही यहाँ पर आपको अपनी पार्टी का लेजर क्रिएट करना होगा। तो पार्टी लेजर क्रिएट करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड से प्रेस करना है F three. F three press करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं पार्टी विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पर हम फटाफट एक पार्टी का लेजर क्रिएट कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर कृष्णा इंडस्ट्रीज के नाम से यहाँ पर एक पार्टी का लेजर क्रिएट कर दिया है। उसको अंडर ऑफ डाल देंगे हम लोग सेंड्री डेबिटर। सेंड्री डेबिटर डालते हुए हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। ओपनिंग बैलेंस में फिलहाल हम यहाँ पर जीरो रखेंगे। प्रीवियस बैलेंस ईयर के अंदर भी हम यहाँ पर जीरो रखेंगे। नीचे आ जाएंगे हम लोग इंडिया। इंडिया के बाद यहाँ पर हम स्टेट को चेंज करने वाले हैं, तो यहाँ पर हम स्टेट लेने वाले हैं गोवा। गोवा लेने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो स्टेट कोड है वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है थर्टी। और उसके बाद यहाँ पर हम पार्टी डीलर टाइप जो है वो चाहे तो आप रजिस्टर रख सकते हैं या फिर चाहे तो अनरजिस्टर्ड भी रख सकते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पर इसे अनरजिस्टर्ड रखते हुए आगे बढ़ेंगे और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं उसका Aadhaar card number, PAN number, ये सभी डिटेल्स आपसे यहाँ पर मांगी जा रही है। तो ये सभी डिटेल्स आप यहाँ पर फिल करते हुए आप इस विंडो को यहाँ पर एक्सेप्ट कर लीजिए। तो हम यहाँ पर इसे F2 की मदद से इस विंडो को एक्सेप्ट कर रहे हैं और यहाँ से ये सेलेक्ट करते हुए आगे बढ़ेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर चाहें तो नरेशन टाइप कर सकते हैं। फिलहाल नरेशन वाले ऑप्शन को हम यहाँ पर स्किप करते हुए आगे बढ़ रहे हैं।
यहाँ पर हमें एक आइटम नया क्रिएट करना है। तो वैसे तो हमारे पास यहाँ पर बहुत सारे आइटम्स हैं, मगर मैं आपको यहाँ पर एक नया आइटम क्रिएट करके बताना चाहूँगा कि आप डायरेक्टली यहाँ पर एक नए आइटम को क्रिएट करके किस तरीके से आप Sale Voucher की एंट्री पास कर सकते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पर प्रेस करने वाले हैं वापस से F3। F3 प्रेस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं ऐड आइटम मास्टर्स के नाम से आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ पर आपको अपने आइटम का नाम टाइप कर देना है। तो जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं माउस और उसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही आपको यहाँ पर अंडर ऑफ ग्रुप सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास एप्पल, इलेक्ट्रॉनिक्स ये सभी ग्रुप्स हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पर एक नया ग्रुप क्रिएट करने वाले हैं। तो नए ग्रुप के लिए भी आपको यहाँ पर अपने कीबोर्ड से प्रेस करना है F3। F3 प्रेस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं ऐड आइटम ग्रुप मास्टर के नाम से आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं लॉजिटेक और उसके बाद एंटर प्रेस करते हुए हम नीचे आएंगे। प्राइमरी ग्रुप में यहाँ पर हम इसे वीएस रखते हुए एंटर प्रेस करेंगे। एचएसएन डिटेल्स हम यहाँ पर फिल नहीं कर रहे हैं, टैक्स कैटेगरी को भी हम यहाँ पर फिल नहीं कर रहे हैं, हम केवल इसे सेव करते हुए आगे बढ़ जाएंगे। यूनिट में आप यहाँ पर स्पेस प्रेस करते हुए यहाँ पर पीसेस टाइप कर दीजिए। चाहे तो यहाँ पर एक नया यूनिट आप क्रिएट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पर पीसेस को सिलेक्ट करते हुए आगे बढ़ेंगे। F3 प्रेस करने के बाद आप यहाँ पर एक नया यूनिट क्रिएट कर सकते हैं। ओपनिंग स्टॉक को छोड़ते हुए हम यहाँ पर आगे बढ़ेंगे। टैक्स कैटेगरी के अंदर आप यहाँ पर अपने टैक्स को ऐड कर सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए हम इसके ऊपर कितना परसेंट टैक्स लगाना चाहते हैं उतना परसेंट आपको यहाँ पर टैक्स सेलेक्ट कर लेना है। तो मान लीजिए हम यहाँ पर 18% का टैक्स यहाँ पर यूज करने वाले हैं, तो हम यहाँ पर 18% को सेलेक्ट करते हुए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर आपको आइटम का एचएसएन नंबर टाइप कर देना है। दोस्तों हम यहाँ पर एक एचएसएन नंबर टाइप कर रहे हैं और उसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका सेल प्राइस, परचेज प्राइस, आप यहाँ पर चाहें तो ये सभी डिटेल्स यहाँ पर फिल कर सकते हैं। मगर मैं आपको यहाँ पर सजेस्ट करूंगा कि यहाँ पर आप कोई भी अमाउंट फिल मत करिए, क्योंकि ये अमाउंट हमेशा आगे पीछे चेंज होते रहते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं वैलिडेट का भी आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। आप चाहें तो अपने एचएसएन नंबर को यहाँ से वेरीफाई कर सकते हैं। तो वैलिडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हुए आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका वेरिफिकेशन डिस्क्रिप्शन आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा और यहाँ पर वैलिडेशन यहाँ पर सक्सेसफुल आपको दिखाई दे रहा है। तो इसे हम क्विट करते हुए यहाँ पर आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर हम F2 की मदद से यहाँ पर सेव कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर आइटम डिस्क्रिप्शन भी ऐड कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पर कोई भी डिटेल्स यहाँ पर ऐड नहीं कर रहे हैं, हम सीधे F2 प्रेस करते हुए इस विंडो को यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेंगे। इतना करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा आइटम यहाँ पर अब दिखाई दे जाएगा और यहाँ पर हमें क्वांटिटी ऐड करनी है। मान लीजिए हम एक पीस की क्वांटिटी यहाँ पर हम सेल करने वाले हैं। इसको सेलेक्ट करते हुए जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका यहाँ पर प्राइस आपसे मांगा जा रहा है। तो प्राइस में मान लीजिए हमने यहाँ पर टाइप कर दिया टू फिफ्टी रुपीज और एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका डिस्काउंट आपसे मांगा जा रहा है। तो मान लीजिए हम यहाँ पर एक परसेंट का डिस्काउंट उसे देना चाहते हैं तो हम वन टाइप करते हुए जैसे एंटर प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं परसेंट का डिस्काउंट हमारा यहाँ पर ऐड हो चुका है, जो कि हमारी जो वैल्यू है टू फोर्टी सेवन पॉइंट फिफ्टी पैसा यहाँ पर आ चुकी है। इसके बाद जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे और एक बार और एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो आईजीएसटी है वो यहाँ पर 18% का लग चुका है, जिसका आईजीएसटी अमाउंट बनता है चौवालीस रुपए पचपन पैसे। तो हमारा जो फाइनल अमाउंट बनता है वो two ninety two zero point five पैसा बनता है। तो इसको हम सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर ओके करेंगे, आगे बढ़ेंगे। तो इसके अलावा अगर आप चाहें तो यहाँ पर बिल सेंटर के अंदर भी कुछ चीजों को ऐड कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इस विंडो को यहाँ पर एक्सेप्ट करने वाले हैं और एक्सेप्ट करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड से वापस से प्रेस करना है F2।
F2 प्रेस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल सेंट्री में आप जंप कर चुके हैं और वापस से यहाँ पर F2 प्रेस करके इस विंडो को आप यहाँ पर एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो दूसरा ट्रांजेक्शन है वो भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। बिल नंबर आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, पिछला जो बिल था हमारा वन था और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो दूसरा बिल है वह यहाँ पर बिल नंबर दो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके बाद हमें यहाँ पर ओके वाले बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप यहाँ पर चाहें तो अपने ट्रांसपोर्ट को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पर कोई भी ट्रांसपोर्टेशन वगैरह ऐड नहीं कर रहे हैं, हम सीधे ओके वाले बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर इस वाउचर को सेव कर देंगे। दोस्तों सेव करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रिंट सेल इनवॉइस के नाम से आपको फिर से ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आपको येस वाले बटन पर क्लिक करना है, स्टैंडर्ड फॉर्मेट को सेलेक्ट करते हुए आगे बढ़ जाना है और यहाँ से आपको प्रीव्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो बिल था वो यहाँ पर जनरेट हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने busy के अंदर Sale Voucher की एंट्री पास कर सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।